आज आपका स्वागत है हमारे चैनल इजी ट्रिक्स में आज हम आपको वी लुक अप के बारे में बताएंगे कि कैसे लगाया जाता है और कैसे कहां पर इसकी जुर्थ होती है तो आप देख रहे हैं कि हमने टेबल A एं टेबल B दो टेबल लिये हैं जिसमें कि टेबल A में हम कुछ नेम्स लिये हैं उनके वरकिंग देश हैं and सेलरी है और टेबल B में भी सेम नेम्स है वरकिंग देश ब्लेंक है और सैल्री भी ब्लेंक है तो वीलुक अप फॉर्मला के तुरू आज हम इसको फिल करेंगे तो आप देख रहे हैं कि हमस्तार्ट करते हैं is equal to we lookup bracket start याद रहे कि हमारे जोनों फाइल हैं उसमें हमारे similar चीज है हम सबसे पहले उसको जिसमें हम formula लगा रहे हैं उस sheet में हम जो similar चीज है हमें उसे select करेंगे फिर हम comma लगाएंगे फिर हम दूसरी table पर जाएंगे और उससे same जो हमारा similar है उसे select करेंगे और उसे हम बहां तक drag करेंगे जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें हम working days यहाँ पर fill करना चाहते हैं उसको पूरा नीचे तक select कर लेंगे और आप देखने हैं कि यह दूसरे number पर आया है जैसे कि आपको नीचे show भी हो रहा है तो हम इसको comma 2 लगाएंगे और comma zero करके और bracket बंद करके इसको fill करतेंगे एंटर करते ही आप देखेंगे कि आपका वी look up formula लग गया है अब आप नीचे double click करेंगे तो आप देख रहे हैं कि सारे में data fill हो गया है तो अब आप ऐसे हम salary में दुबारा से वी look up formula लगाएंगे देखें आप जैसे हमने last time लगाया था उसी तरह similar same लगाएंगे is equal to we look up bracket start again हम दोनों similar file वाला column select करेंगे comma दूसरी file में जाएंगे और same हम name select करेंगे लेकिन last time हमने working days तक select किया था लेकिन अब हमें salary put करनी है तो हम salary करके उसको पूरा नीचे तक लेके जाएंगे तो आप देख रहे हैं नीचे corner में 3 दिखाया जा रहा है तो आप comma 3 लेंगे और comma 0 हम 0 इसलिए लेते हैं कि हमारे को exact position मिले exact value मिले जो हमारी दूसरी file में है और bracket बन करेंगे हम formula को बन करते हैं और enter दबाते ही आप देख रहे हैं कि exact salary figure यहां पर आ गई है आप इसको double click करेंगे तो same पहले की तरह है आपका data पूरा fill हो जाएगा उमीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी और आप हमारे वीलकव formula जैसे हमने समझाए इससे समझ पाए होंगे प्लीज वीडियो को like share करें और channel को subscribe करें thank you so much